भारत की तरफ से अपना पहला टेस्ट में छेलरे कुल्दीप यादव ने सांदार गेंद बाजी करते हुए 23 ओवर में 68 रंदेकर सबसे चादर चार विकेट लिये हैं जबकि ऑस्टेलिया के तरफ से कप्तान स्टीवन स्मीथ ने लाजवा पारी खेलते हुए अपने टेस्ट करियर का वीश्वा सतक पूरा किया भारत की तरफ से 288 खिलाडी के रूप में टेस्ट क्रिकेट में प्रदारपन करने वाले कुल्दीप अपने लैक स्पिन और कुबली से और स्टेलिया के बल्ले बाजो को चक्मा देते हुए नज़र आए कुल्दीप यादों ने ये कहा कि अगर एक स्पिनर मार नहीं खाएगा तो वो स्पिनर नहीं है कुल्दीप ने कहा कि मेरे कोश ने यही बोला है कि छक्खे खाना सीखो तब जातर के इन बाज बनोगे हो सकता है उनके बोलने का तरीका सही नहीं हो उनके कहने का मतलब यह है कि बॉल को ज्यादा फ्लाइट करो बॉल में जितना ज्यादा स्पिन रहेगा विकेट लेने के चांस उतना ही बढ़ जाएगा कुल्डिप ने यहां भी कहा कि वहां कभी नहीं डरते हैं कि बल्ले बाज उनको चक्का मार देगा इसलिए वो हमेशा अटेकिंग गेंद बाजी करते हैं कुल्डिप सैनवान को अपना रोल मेडल मानते हैं उन्होंने कहा कि मैंने सैनवान की गेंद बाजी के वीडियो देखकर गेंद बाजी करना शुरू किया है और उन्हीं की तरह बनने की हमेशा कोसिस की है कुल्दीप ने कहा कि कुछ दिन पहले जब San Juan से मिले थे तो उन से Flipper के बारे में सला ली थी उन्होंने Australia के गैन बाज Brad Hawk से कभी कुछ गूर सिखे हैं आपको बता दे कि कुल्दीप और Hawk IPL में Kolkata Night Riders के तरफ से खेल चुके हैं सुरेश रेना ने कुल्दीप के लिए ट्वीटर पर ट्वीट किया हैं The Magnificent Debut by the I am Kuldeep 18 Our the UP lad is rising the superstar of the Indian balling Keep it up Kuldeep long way to go